नमस्टकार दोस्तों मैं भभीता कासने और सॉगत है आप सब का हमारी YouTube channel भभीता कासने अगरड में दोस्तों आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही है यह टेस्टी नोश्ता आज हम सुजी के पर बनाने वाले हैं तो चली विल्यू शूपर पर बनाने के लिए मैंने हैं यह एक पाने डालेंगे और मैंने इस तरह से घुगा के लिए रखिया है और इससे आप 15-20 मिनट भी लिए लख सकते हैं अगर आप इससे ज्यादा फूली विसमें पर बनाना चाहते हैं तो आप इससे पूली राथ तक भूकर भी रख सकते हैं एक लिए इससे मैंने गरावन के लिए ड़ख दिया इसे मैं सिर्फ एक चम्च की आसपास भी डालोंगी यह एक प्याज लिया में कटा हुआ यह गाजर लिया और यह मतली है यह दनिया और करीप अ काटके मैं रखे हैं आप इसके अंदर चाहे तो शिमला मेट्चेयाज कर सकते हैं यह यहां डालेंगे फ़का सा सोते कर लेंगे यानिकी हल्का सा इसको भूलने लिए जादे पकाना करेंगे बहुत ही टेस्टी बहुत ही वेल्दी और बहुत ही कम नोई से बनने वाला यह नाचता है एक बाइसे जरूर बनाके ट्राइब कीजिए आप अब इसमें मट्रा एड कर रही हूं ने पूरा नहीं पकाएंगे हम अब हम गयंत को बंद कर देंगे और सब्जी यह कना होने के रखे नहीं इटेंगे तो धन्रा गाइब how to do अब इस सब्जिया मैं इस बैटर में आड़ कर रही हूं अब इसमें मैं ये क्रश्च करके थोड़ा सो धनिया डाल रही हूं होतों से क्रश्च कर लूँगी इसको में इस तरह सी अब इस बैटर में मैं आदा चमज के आज पास बेटिंग सोडा है इसे डालूंगी बेटिंग सोडा है ये जो इनफो को फूले में वजब करेगा इसकार नपे हमारे फूली सीले बनेंगे इसको मिक्स कर लेंगे हम और मैंने ये आपास सेंड है जिसे गैस पे रख दिया है आप इसके अंदर में बिल्कुल थोड़ा फुड़ा ऑईल डालूंगी देखिए बिल्कुल तीन डॉप के आसपास यह डाल रहे हैं ज्यादा वेल नहीं डालेगा इसमें इसमें सबी इस सांचे हैं में हम ऑईल डालेंगे इसमें हैट करूंगी मैं ये राई थोड़ी थो सिर्फ एक चंबर से डालेंगे उपर से नहीं निकालेंगे चूलने के बाद ही अपर बाहर निकल जाएंगे देखिए इस सब के अंदर मैंने इकवली वैटर भर दिया है अभी से धबका रख देंगे हम और चार से पांच मिनुट तक सिंपी पकने देंगे ये दिखिए इ कितने कुबसूरत और कुप सूरत और क्रंची अपर बनके तैयार होंगी ये बहुत जाधा टेस्टी नौन स्टिक होता है यह पिर श्टेंड विसमें आप बिना ओईल के भी इसे बना सकते हैं अजर आप ओईल नहीं खाना चाते तो इसे बिना बना लेंगे सारे आपए बना लेंगे ये देखिये हमारे टेस्टी और हैल्दी ये आप सब के लिए तो आप इसी जरूर ट्राइग किजिए बहुत ही एल्दी और टेस्टी नास्ता बनता है अपने फैमिली के लिए फैंड के लिए बनाएए और मेरी वीडियो को शेयर कीजिए चैनल को सुस्क्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए कमेंट कीजिए चलिए मिलते हैं इसे भी साथ थन्यवाद